नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। KVS 2023 इंटरव्यू से रिलेटेड एक क्वेश्चन कमेंट में देखने को मिला था कि क्या TLM, TLM यानी TEACHING LEARNING MATERIAL का यूज हम INTERVIEW में कर सकते हैं, क्या हमें करना चाहिए, तो उसके बारे में हम बात करेंगे। थोड़ा सा TLM का एग्जाम्पल देख लीजिए। ये है TLM का एक लाइव एग्जाम्पल। जैसे आप बच्चे को एडिशन पढ़ाना चाह रहे हैं तो उसमें आप कैसे और उसको बेहतर तरीके से समझा सकते हैं, ना कि आप रटी रटाई चीजों को दिखा करके, उसको प्रैक्टिकल बेस्ड चीजों के माध्यम से अगर आप एडिशन सिखाएंगे तो बच्चा और बेहतर सीखेगा। तो ये एक इसका एग्जाम्पल है। जैसे आपने क्या किया, एक खाली बॉक्स ले लिया, ये जूते का बॉक्स या कोई भी खाली बॉक्स ले लिया, उसमें दो ग्लास लगा दी। यहाँ पर आपने कोई भी पर्टिकुलर छोटे छोटे गिट्टक टाइप के ले लिए, तो उसको बच्चे को कहा कि बेटा इसमें आपको बताना है कि ये दो गिट्टक हमने इसमें डाल दिए, दो, और यहाँ पर दो और डाल दिए, तो इस प्रकार से टोटल कितना होगा वो नीचे आपको बताना है। आप ये भी कर सकते हैं कि इसमें यहाँ नीचे से खुला रखिए, तो ये दो इधर डालेंगे, दो इधर डालेंगे, आएंगे तो बॉक्स के अंदर ही, तो टोटल चार आ जाएंगे। इस तरीके से आप TLM के थ्रू एडिशन बच्चों को समझा सकते हैं। ये तो हो गया बेसिक की समझाने का क्या तरीका है, परंतु ये प्रश्न क्या इसका यूज आप कर सकते हैं एज ए INTERVIEW में, तो बिल्कुल कर सकते हैं, परंतु कोशिश ये कीजिए कि जो भी आप INTERVIEW में TLM का यूज कीजिए वो बहुत ज्यादा बड़ा ना हो। ऐसा ना हो कि आप कैरी करने में आपको दिक्कत आ रही है। अगर छोटा सा है, किसी पॉलिथीन में आ सकता है, आपकी फाइल्स में आ सकता है, क्योंकि चार्ट बेस भी आपके होते हैं ना, जिसमें चार्ट में भी आप यही सेम चीज आप एक पट्टियों में भी नंबर के थ्रू एडिशन सिखा सकते हैं। जैसे एक एग्जांपल मैं आपको वॉच का देता हूं, इसको आप किसी भी फाइल में आप आसानी से रख सकते हैं। तो इसमें क्या है, आप बच्चों को समय अगर सिखाना चाह रहे हैं या समय से संबंधित कोई जानकारी देना चाह रहे हैं, तो ये सुई देख रहे हैं, बच्चों को आपने कह दिया कि तीन बजा है तो तीन पहले घड़ी में बजा करके दिखाओ, फिर उसके उसके बीच में कितना एंगल है या कितने मिनट का अंतर है, ऐसी छोटी-छोटी चीजों को सिखाने के लिए आप इसका यूज कर सकते हैं। तो बिल्कुल यूज कर सकते हैं। बस ध्यान देने वाली बात यह है कि वो TLM बहुत ज्यादा बड़ा ना हो, कैरी करने में आसान हो INTERVIEW में, क्योंकि आप कम से कम चीजें ले जाएंगे, अपने डॉक्यूमेंट ले जाएंगे। और जब आपको वहां पर कहा जाएगा कि आप पर्टिकुलर कोई टॉपिक पढ़ाएं, समझिएगा दो तरीके होते हैं, एक आपको पर्टिकुलर खुद ही टॉपिक दे देंगे कि आप एडिशन पढ़ाएं, दूसरा ये होता है आपसे जब कहा जाता है कि आप खुद से कोई टॉपिक पढ़ाएं, अपने पसंद का कोई टॉपिक पढ़ाएं, तो जब अपने पसंद का कोई टॉपिक पढ़ाएंगे तो उसके लिए आप TLM ले जाएंगे जिसको आपने पूरी तरीके से तैयार करके रखा होगा। तो वहां पर अगर बड़ा सा पहले ही देख लेंगे इंटरव्यूअर तो सोचेंगे ये तो इस पे पहले से बहुत तैयारी करके आया है। कंडीशन ये भी हो सकती है कि कह दे नहीं इसी पर ही तुम पढ़ाओ, कंडीशन ये भी हो सकती है सोचेंगे ये तो सब ऑलरेडी तैयार है तो इसको कोई एक नया टॉपिक दे देते हैं। इसलिए मैंने कहा कि आप TLM का यूज बेशक कर सकते हैं, पर कोशिश ये करें कि जो भी TLM है थोड़े से उनका साइज छोटा हो। ये तो मैंने एक केवल लाइव एग्जाम्पल को आपको समझाने के लिए रखा है, बाकी इस तरीके का होगा तो और बेहतर होगा। और ये केवल और केवल आपकी जो टीचिंग होती है उसको और ज़्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए यूज होता है। कहीं कोई INTERVIEW में लिखा नहीं रहता है कि आप TLM का यूज करें, या ऐसा भी हो सकता है कि जो आप TLM लेकर के जाएं उससे और अच्छा इफेक्ट पड़े, क्योंकि जब हम प्राथमिक शिक्षक की बात करते हैं तो उसका मेन फोकस किस पे होता है, बच्चों को एक्टिविटी बेस्ड चीजों के माध्यम से समझाना। आपने भी पढ़ा है एनईपी 2020, उसमें भी क्या है, रटंत विद्या नहीं है, तो रटंत को किनारे करते हुए एक्टिविटी बेस्ड चीजों को लेकर के आप सिखा भी रहे हैं और प्राथमिक स्तर पर हैं। मैं PRT लेवल की मेन यहाँ पर बात भी कर रहा हूँ। और अगर आपका कोई ऐसा टॉपिक है जिसमें आपको TLM समझ नहीं आ रहा है तो हम एक वीडियो लेकर के आगे आएंगे जिसमें कौन-कौन से आपके लिए बेहतर TLM हो सकते हैं, आप बना सकते हैं। सभी सब्जेक्ट का लेकर के एक वीडियो आएंगे जिसमें बहुत से एग्जाम्पल हम आपको देंगे TLM के कि कौन-कौन से यूज कर सकते हैं। तो उम्मीद है इस प्रश्न का आंसर आपको मिल गया होगा। यदि कोई और प्रश्न हो इससे संबंधित TLM से रिलेटेड तो कमेंट में आप पूछ लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और लोग से शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।